Hi guys, welcome to another cookingvlog. तो इस व्लॉग में मैं बनाने जा रही हूँ एक सिंपल सी मिठाई की रेसिपी, जो कि बहुत आसान तरीके से और कम इंग्रेडिएंट्स के साथ बन कर के तैयार हो जाएगी। तो ये दूध जो आप देख रही है एक्चुअल में फट गया था अपने आप ही, और जो मैंने दूध इस मिठाई को बनाने के लिए चढ़ाया था वो भी फट गया था। तो मैंने उसमें थोड़ा सा लेमन का जो रस है वो स्क्वीज़ करके डाला। तो आप हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखें कि कभी भी अगर आप नींबू का रस यूज़ कर रहे हैं तो उसको छन्नी से एक बार छान लें ताकि उसके बीजे और रेशे जो हैं इसमें ना जाएं। और छेना को भी आप काफ़ी अच्छे से नॉर्मल पानी से वॉश कर लें। फिर जो मैंने दूध लिया था वो तकरीबन यहाँ पर आधा लीटर था, और वो जो छेना था वो एक से डेढ़ लीटर के दूध का छेना था। तो दूध को आपको अच्छे से काढ़ना है तब तक वो जब तक गाढ़ा ना हो जाए उसको अच्छे से आपको पकाना है। उसके बाद जब वो दूध अच्छे से गाढ़ा हो जाए उस स्टेज पे आपको छेना उसमें डालना है अच्छे से क्रम्बल करते हुए। आप अगर क्रम्बल करके नहीं डालेंगे, एक साथ डालेंगे तो वो बिल्कुल स्टिकी सा अलग हो जाएगा। तो ऐसे आप डालेंगे तो काफ़ी दानेदार बनेंगी मिठाई। और उसके बाद जब ये अच्छे से पक जाए तो आप इसमें लास्ट में डालें शुगर। शुगर आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर तीन टेबल स्पून डाला था। और जो मिल्क पाउडर है ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप इसको एक टेबल स्पून ऐड कर सकते हो। और लास्ट में मैंने इसमें इलायची का पाउडर ऐड किया था ताकि इसका फ्लेवर थोड़ा इन्हेंस हो जाए। तो ये जो मिठाई है ये है कलाकंद, आपको देख के समझ में आ ही गया होगा। और ये इस स्टेज के आते तक आपको इसको पकाना है। और अगर आपके पास कोई मोल्ड है, कोई ट्रे है तो आप उसमें इसको सेट कर सकते हैं। मेरे पास ये छोटी सी प्लेट थी तो मैंने इससे घी से अच्छे से इसको ग्रीस कर लिया था। उसके बाद मैंने इसमें इस मिठाई को सेट किया। डरना नहीं है, अगर मिल्क थोड़ा बहुत ज़्यादा भी हो जाएगा तो भी ये मिठाई बिल्कुल परफेक्ट बनेगी, ट्रस्ट मी। और इसको आप रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने के लिए छोड़ दें, फ्रिज पे ना सेट करें, क्योंकि ये नॉर्मली बाहर में भी बहुत अच्छे से सेट हो जाती है मिठाई। और मैंने यहाँ पर garnishing के लिए थोड़े बहुत पिस्ता यूज़ किए थे, अगर आपके पास ये है तो डाल सकते हैं, कम्प्लीटली ऑप्शनल है। या केसर, आप कुछ भी किसी भी ड्राई फ्रूट या केसर से आप इसको गार्निश कर सकते हैं। एक बार जब ये अच्छे से ठंडा हो जाए तो आप इसको कट कर लें। मैंने यहाँ पर इसको, इसको स्क्वायर शेप में कट किया है और देख सकते हैं काफ़ी ताज़ा, बिल्कुल ही कम सामान से बन कर के मिठाई तैयार हो गई थी। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करें और मुझे बताएं कि ये कैसी बनी थी। मिलते हैं अगले व्लॉग में, बाय बाय।